हेलो दोस्तों दोस्तों आज की ये वीडियो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जो जल्दी जल्दी खाना खाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं पहले ही कि अगर आपको भी ये आदत है तो आप सचेत हो जाएं, क्योंकि आज की इस वीडियो में जो लोग जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो इस प्रकार की आदत से आपको क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं वही आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों आजकल लोग इतने ज़्यादा बिजी हो गए हैं, लोगों के पास इतना भी टाइम नहीं है कि चैन से बैठकर दो रोटी तो खा लें। दोस्तों भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में खाना भी अब लोग भागम भाग में खाने लगे हैं। दोस्तों आजकल खाना खाना भी लोगों को किसी टास्क से कम नहीं लगता। दोस्तों ऐसे लोगों को अगर खाना खाने का सही टाइम मिल भी जाता है तो भी वो उसे जल्दी जल्दी निपटाने की कोशिश करते हैं। लेकिन आपको बता दें कि ज़बरदस्ती और जल्दी जल्दी खाया हुआ खाना आपके हेल्थ को कई प्रकार से साइड इफेक्ट दे सकता है। वैसे हमारे बड़े बुजुर्ग भी अक्सर हमें धीरे धीरे खाना चबाकर खाने की ही सलाह देते हैं। जल्दी जल्दी खाना खाना बुरी आदतों में गिना जाता है। अगर आपको भी ये आदत है तो समय रहते सचेत हो जाइए, वरना इसके क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं चलिए आपको बताता हूँ। दोस्तों इसका पहला नुकसान होता है ओवर ईटिंग के रूप में। जी हाँ, जल्दी जल्दी खाना खाने से हम शरीर के संकेतों को नकार देते हैं। इस कारण कई बार हम ओवर ईटिंग कर लेते हैं। इसी ओवर ईटिंग की वजह से वजन भी बढ़ने लगता है और शरीर कई बीमारियों की चपेट में आ जाता है। जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो हमारे दिमाग तक ये संदेश नहीं पहुंच पाता कि हमारा पेट भर चुका है या नहीं, तो ऐसे में ओवर ईटिंग की समस्या हमारे सामने खड़ी हो सकती है। दोस्तों इससे दूसरी प्रॉब्लम हो सकती है मोटापा। जी हाँ, जल्दी जल्दी खाना खाने की वजह से मोटापा की समस्या भी हमारे सामने खड़ी हो सकती है। जल्दी जल्दी खाना खाने की वजह से हमारी डाइट असंतुलित हो जाती है। अगर खाने को पूरी तरीके से चबा चबा कर धीरे धीरे खाया जाए तो मोटापे की समस्या नहीं होगी। दोस्तों अगली इससे प्रॉब्लम हो सकती है पाचन तंत्र के रूप में। जी हाँ, जल्दी जल्दी खाना खाने वाले लोग अक्सर बड़े निवाले लेकर खाना खाते हैं और बिना चबाए पूरा निगल जाते हैं। इतना ही नहीं, कई बार अगर खाना न निगल पाए तो पानी या फिर किसी ड्रिंक के साथ खाने को निगल लेते हैं। दोस्तों ऐसा सब करने से खाना सही तरीके से पच नहीं पाता। खाने के न पचने से पेट में कई प्रकार की पाचन तंत्र संबंधित समस्याएं हो जाती हैं, जैसे कि आपका पाचन ठीक तरीके से नहीं हो पाता, आप खाने को अच्छी तरीके से डाइजेस्ट नहीं कर सकते और जिसके कारण बहुत सारी और भी बीमारियां आपको हो सकती है, जैसे कि कब्ज़ वगैरह। दोस्तों अगला इसका नुकसान देखा जाता है इंसुलिन को इफेक्ट करने में। जी हाँ, जल्दबाजी में खाना खाने से कई बार खून में शुगर की मात्रा एकदम से बढ़ जाती है और इस कारण जो इंसुलिन होता है वो प्रतिरोध होने की समस्या उसमें देखने को मिलती है और कुछ टाइम बाद यही समस्या डायबिटीज़ के रूप में बढ़ जाती है, जो कि एक बहुत बड़ी बीमारी है। तो दोस्तों ये थे कुल मिला के वो साइड इफेक्ट जो कि जल्दी जल्दी खाना खाने की वजह से आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर आपको भी ये गंदी आदत है तो इस गंदी आदत को आज ही छोड़ें। खाना धीरे धीरे और आराम से छोटे छोटे टुकड़ों में और चबा चबा कर खाएं। इससे आप पूर्णतः हेल्दी रहेंगे। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की एक और इम्पोर्टेंट जानकारी आप सभी लोगों के लिए जो होती है यहीं समाप्त। उम्मीद करता हूँ वीडियो जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।